नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो आज की वीडियो में हम एकदम देसी तरीके से आम का अचार बनाएंगे, जो कि खाने में काफ़ी टेस्टी होगा, बनाना बहुत ही आसान होगा और बिल्कुल देसी तरीके से बनाएंगे, जैसे पहले हमारे घरों में दादी नानी वगैरह बनाती थी, उस तरह का ये आम का अचार है। इसकी रिक्वेस्ट बहुत दिनों से आ रही थी, तो मैंने सोचा कि आप लोगों के साथ ये वीडियो मुझे शेयर कर देनी चाहिए। इस अचार को बनाना तो बहुत ही आसान है और साथ में ये अचार बहुत ही चटपटा बन के तैयार होता है। बनाने के तुरंत बाद से आप इसे खाना शुरू कर सकते हैं और इसे छः महीने साल भर के लिए आराम से स्टोर करके रख सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। ये अचार हम आम के गूदे वाले भाग से बनाते हैं, तो कोशिश करिए जब भी आप ये अचार बनाइए तो जो आम आप लेंगे वो भरपूर गूदे से भरा हो। अगर ऐसा आम लेंगे तो आपका अचार काफ़ी अधिक मात्रा में बनेगा। तो यहाँ पर मैंने दो किलो के करीब आम ले रखे हैं, तो एक किलो से मैं दूसरा अचार बनाऊंगी और एक किलो से मैं ये आ, कूचा अचार बनाऊंगी। हमारे यहाँ इसे कूचा अचार बोलते हैं। तो आम को अच्छी तरह से धो के साफ़ कर लेना है ताकि उसके ऊपर जो भी धूल मिट्टी गंदगी लगी हुई हो वो निकल जाए और इसे एक साफ़ सूती कपड़े पे फैला दीजिए। आम को अच्छी तरह से सूखने दीजिए। जब आम आपके अच्छी तरह से सूख जाए तो इसे इस तरह से ऊपर से कट कर लेना है। कट करने के बाद छीलने की सहायता से आम के ऊपर का सारा छिलका निकाल देना है। आम के ऊपर का सारा छिलका निकालने के बाद जो ये गूदा वाला भाग बचेगा इसे ग्रेटर से घीस लेना है। तो ज़्यादा महीन वाले ग्रेटर से मत घिसिए, थोड़े से जो मोटे वाले ग्रेटर का छेद होता है उससे घिसना है और इसी तरह से सारे आम के गूदे को घिस के निकाल लेना है। यहाँ पर हमारा सारा आम कद्दूकस करके तैयार हो चुका है। ये एक किलो आम से इतना सारा गूदा निकला है। तो अब इसमें हम एक छोटे चम्मच हल्दी पाउडर मिला देंगे। नमक बिल्कुल नहीं अभी मिलाएंगे क्योंकि नमक डालने से ये पानी छोड़ देगा। हल्दी को अच्छी तरह से इनमें मिला देना है और मिलाने के बाद इसे एक दिन की अच्छी धूप दिखानी है या फिर चार से पाँच घंटे की तो एकदम अच्छी धूप दिखाइए। और आप चाहें तो इसे सूती कपड़े पे भी फैला सकते हैं। मैंने थाली में ही इसे छत पे रख देना है सूखने के लिए। तो जब तक हमारा सूख के तैयार हो रहा है आम का गूदा, तब तक हम मसाला तैयार कर लेंगे। तो मसाले में सबसे पहले मैंने यहाँ पर आधी छोटी चम्मच मेथी का दाने का इस्तेमाल किया है। मसालों को एकदम धीमी आंच में मोटी तली की कढ़ाई पे भूनिए। जब आपकी मेथी थोड़ी सी भून जाए, हल्का सा इसका रंग चेंज हो जाए, तो इसमें दो छोटे चम्मच जीरे का इस्तेमाल करना है। तो अचार का मसाला बनाते समय मेथी का विशेष ध्यान दीजिए। मेथी बहुत ही कम डालिए क्योंकि बहुत लोग मसालों में मेथी बढ़ा देते हैं, बाद में उनके अचार का स्वाद कड़वा हो जाता है। तो बाद में कमेंट करते हैं कि मैडम हमारा अचार का मसाला बिगड़ गया है, तो हम उसे कैसे ठीक करें। और दो चम्मच जीरा डालने के बाद यहाँ पर दो चम्मच मैंने सौंफ का इस्तेमाल किया है। तो मसाले आप अच्छी तरह से देख लीजिए। इस तरह से अगर आप मसाला तैयार करेंगे तो आपके अचार का मसाला बिल्कुल ख़राब नहीं होगा, टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। और इसी चम्मच से यहाँ पर दो चम्मच मैंने धनिया का इस्तेमाल किया है, धनिया के बीज का। तो दो दो चम्मच धनिया के बीज हैं और आधी चम्मच या फिर आधी चम्मच से थोड़ी सी कम भी आप मेथी का दाना यूज़ कर सकते हैं। मेथी का टेस्ट थोड़ा सा कड़वा होता है, तो अगर मेथी का आ, मात्रा बढ़ाएंगे तो आपके मसाले का टेस्ट कड़वा हो जाएगा। अब इनको हल्का सा भून लेना है। जब ये हल्के से भून जाए तब यहाँ पर आपको आधा छोटा चम्मच के करीब मंगरेला या फिर जिसको कलौंजी बोलते हैं उसे डाल देना है। तो यहाँ पर मैंने आधा छोटा चम्मच कलौंजी का इस्तेमाल किया है। तो मसाले आप देख सकते हैं, चम्मच जो घर में हम खाने के लिए इस्तेमाल करते हैं उसी का इस्तेमाल किया है मैंने।
और इसी चम्मच से यहाँ पर आधा छोटा चम्मच मैंने अजवाइन का इस्तेमाल किया है। तो अजवाइन के और मंगरेल के दाने जो होते हैं महीन होते हैं और जो मोटे वाले मसाले होते हैं वो पहले भून जाते हैं और अगर एक साथ हम भूनेंगे तो महीन वाले मसाले जल जाते हैं। इसीलिए थोड़ा सा आगे पीछे करके आप मसालों को भूनिए, काफ़ी अच्छा टेस्ट आएगा आपका मसालों का। और बस हल्का सा भूनना है, हल्की सी खुशबू मसालों में उठाना है, बिल्कुल इसे जलाना नहीं है। जैसे ये हल्के से गर्म हो जाए तो गैस को बंद कर दीजिए। और गैस को बंद करने के बाद अब यहाँ पर मैंने दो छोटे चम्मच सरसों के दाने का इस्तेमाल किया है। तो आप चाहें तो सरसों के दानों का इस्तेमाल धूप में सुखाकर भी कर सकती हैं, बस सरसों के दाने थोड़े से कुरकुरे होने चाहिए, या फिर इस तरह से मसालों में डाल देंगे तो भी सरसों के दाने कुरकुरे हो जाते हैं। और अच्छी तरह से थोड़ी देर चला दीजिए, ये मसालों के साथ गर्म हो जाएंगे। और अब यहाँ पर स्वाद के अनुसार थोड़ी सी खड़ी लाल मिर्च इसमें डाल देना है। तो जैसा आपको तीखा पसंद हो उस हिसाब से इसमें खड़ी लाल मिर्च मिला लीजिए और हल्का सा थोड़ा सा चला दीजिए तो ये भी कुरकुरे हो जाएंगे मसालों के साथ। अब इन मसालों को ठंडा होने देना है। और अब इसी पैन में हम धीमी आंच पर आधा छोटा चम्मच कलौंजी या फिर इसे मंगरेला बोलते हैं ये डाल देंगे और आधा छोटा चम्मच यहाँ पर मैंने अजवाइन का इस्तेमाल किया है। इसे हल्का सा रोस्ट कर लेना है बस से दो से तीन मिनट के लिए। और इसे बाद में अचार में हम खड़ा मिलाएंगे। तो इसे हम अलग एक प्लेट में रख लेते हैं। मसाले हमारे बिल्कुल ठंडे हो चुके हैं। अब इसमें आधा छोटा चम्मच के करीब हींग डाल देना है। तो मैं मसालों के साथ ही हींग पीस लेती हूँ, आप चाहें तो बाद में भी हींग का इस्तेमाल कर सकते हैं। और इन मसालों को एकदम दरदरा पीसना है। तो जो मसालों का स्वाद होता है थोड़ा सा दरदरा पीसने पे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है अचार का। तो बिल्कुल इस तरह का मसाला आपको तैयार कर लेना है। मसाले हमारे बिल्कुल बन के तैयार हो चुके हैं और इन मसालों को हम साइड में रखेंगे और आगे की तैयारी कर लेंगे। तो आगे मैंने इस आम के कूचे के अचार में मिलाने के लिए थोड़ा सा लहसुन ले रखा है और इन लहसुन को अच्छी तरह से छील के रख लेना है। और यहाँ पर ढाई से तीन इंच के करीब अदरक का टुकड़ा है, आप इसका भी यूज़ कर सकते हैं या फिर आप स्किप करना चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन उसको डालने से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है आपके अचार में। और यहाँ पर अचार में मिलाने के लिए थोड़ा सा सरसों का तेल गरम कर लेना है। एक किलो अचार में एक पाव सरसों का तेल काफ़ी होता है। और यहाँ पर तीन से चार घंटे की एकदम अच्छी कड़ी धूप दिखाने के बाद आम का गूदा सूख के कुछ इस तरह से तैयार हुआ है। तो आप चाहें तो इसी थाली में मसाले मिला सकते हैं या फिर किसी गहरे बर्तन में इसे पलट लेंगे तो मसाले मिलाने में आसानी होगी। तो मैं इसे एक स्टील के कटोरे में निकाल ले रही हूँ। जब भी अचार वगैरह आप बनाइए तो स्टील के बर्तन में या कांच के बर्तन में बनाइए। और यहाँ पर जो लहसुन और अदरक है इसे हम इस तरह से सील बट्टे पे कूट लेंगे, या फिर अगर आपके पास सील बट्टा नहीं है तो आप चाहें तो इसे मिक्सी के जार में थोड़ा सा चला के दरदरा भी कर सकते हैं। और या इस तरह से किसी भी चीज़ से थोड़ा सा प्रेस करके आप थोड़ा-थोड़ा लहसुन को कूट लेना है, बहुत ज़्यादा महीन नहीं करना है। इस तरह से सील बट्टे पे कूट के बनाए हुए आम के अचार को aam ka kucha achar इसलिए बोलते हैं क्योंकि पहले के ज़माने में जो हमारी दादी नानी वगैरह थी वो सील बट्टे पे आम के गूदे को कूट के बनाती थी। लेकिन मैंने तो घिस के बनाया है और ये लहसुन और अदरक है, इसे मैंने कूटा है। तो ये जब कूट के तैयार हो जाए तो इसे भी इसी कटोरे में उठा लेना है। इससे थोड़ा सा एक टेस्ट आता है, हमारा जो पुराने ज़माने का जो टेस्ट होता है ना, वो हल्का सा टेस्ट इसमें आता है, जो कि खाने में काफ़ी टेस्टी लगता है। और लहसुन अदरक का स्वाद अगर इसमें हम डाल देते हैं अचार में तो काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। और जो मसाले हमारे पीस के तैयार हुए हैं, अब इसे इसमें मिला देना है। और मसाले डालने के बाद अब इसमें आपको अच्छा कलर चाहिए अगर अचार में तो थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर का इस्तेमाल कर लीजिए। तो यहाँ पर मैंने एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर का इस्तेमाल किया है। ये तीखा बिल्कुल नहीं होता है, इससे आपके अचार में कलर बहुत बढ़िया सा आएगा। और कश्मीरी लाल मिर्च डालने के बाद अब यहाँ पर थोड़ी सी हल्दी पाउडर डाल देना है, क्योंकि आम में मैंने पहले से हल्दी पाउडर मिला रखा था। तो यहाँ आधी छोटी चम्मच के करीब हल्दी पाउडर और स्वाद के अनुसार नमक डालना है। तो नमक हमेशा अचार वगैरह में थोड़ा सा चटपटा डालिए, ये गलने में भी सहायता करता है और ये प्रिजर्वेटिव का भी काम करता है। और जो तेल हमारा अच्छा गर्म हो चुका है, अब इस पर धीरे धीरे डालना है। तो थोड़ा थोड़ा करके तेल को डालिए और तेल को डालने के बाद अच्छी तरह से अचार में मिला दीजिए तेल और मसालों के साथ। तो तेल हमारा काफ़ी गर्म है, इसे बहुत ही सावधानी से हल्के हल्के चम्मच से मिलाएंगे। गरम तेल के कारण जो भी कच्चे मसाले इसमें हैं और जो भी ये कच्चा आम है बिल्कुल अच्छी तरह से पक जाता है। लहसुन अदरक वगैरह बहुत ही अच्छी तरह से पक जाते हैं। इसमें अच्छी तरह से अब सारे मसालों के साथ तेल को अच्छी तरह से मिला लेना है। अचार में मसाला और तेल मिलाने के बाद ही बहुत ही एक प्यारी सी खुशबू उठने लगती है, एकदम भीनी भीनी सी, जिससे आपके अगल बगल में पता चल जाता है कि आपके घर अचार बन रहा है। और ये अचार खाने में काफ़ी टेस्टी, काफ़ी चटपटा होता है। बनाने के आप तुरंत एक दो दिन के बाद ही इसे आप खाना शुरू कर सकते हैं। वीडियो शूट करने के चक्कर में मैं खड़े मसाला मिलाना भूल गई, तो यहाँ पर जो अजवाइन और मंगरेल भून के रखे थे उसे भी हाथों से ऐसे क्रश करके इसमें अच्छी तरह से मिला देना है। और जब आपका अचार बिल्कुल अच्छी तरह से ठंडा हो जाए तो यहाँ पर एक ढक्कन के करीब सफ़ेद सिरका या फिर इसे वाइट विनेगर कहते हैं, इसे मिला देना है। इससे आपका अचार लंबे समय तक ख़राब नहीं होगा और आपके अचार के स्वाद को भी ये बढ़ा देगा। अच्छी तरह से मिलाने के बाद अब इसे रखने का तरीका देख लेना है। तो रखने के लिए आपको सबसे पहले एक कांच का बॉटल लेना है या फिर प्लास्टिक का बॉटल भी आप यूज़ कर सकते हैं। उसको अच्छी तरह से धो लीजिए, फिर उसको अच्छी धूप दिखा के सुखा लीजिए और सुखाने के बाद अब इस बॉटल में थोड़ा सा सरसों का तेल डाल के अच्छी तरह से बॉटल को घुमा घुमा के पूरा सरसों का तेल लग जाए बॉटल में, तब इसमें बने हुए अचार को भर लेना है। तो ध्यान रखिए कि अचार आपका बिल्कुल ठंडा हो जाना चाहिए, उसके बाद आप इसे बॉटल में भर के रख सकते हैं। तो सारे अचार को इस बॉटल में भर लेना है जितना अचार इसमें आ सके। और अच्छी तरह से भरने के बाद आपको थोड़ा सा ऊपर तक तेल भर देना है। और इस अचार को सुखाने के लिए भी आपको देख लेना है। इस अचार को बिल्कुल ढक्कन लगा के नहीं सुखाना है।
इसे ढक्कन लगा के नहीं पकने देना है। बहुत लोग क्या करते हैं कि ढक्कन लगा के धूप में पकाते हैं, फिर ढक्कन में जो है भाप बनती है और भाप बनने के बाद वो भाप जो है अचार में गिरती है तो उससे आपका अचार ख़राब हो जाता है। तो सबसे पहले क्या करना है कि एक सूती कपड़ा लेना है, साफ़ सूती महीन कपड़ा, और उसे इस तरह से ढक देना है। ढकने के बाद चाहे आप रबर बैंड लगा दीजिए, चाहे किसी धागे से बांध दीजिए, और जहाँ भी आपके आंगन में या फिर दरवाजे पे अच्छी धूप आती हो वहाँ पर क्या करिए कि इसे दो से तीन दिन तक अच्छी धूप दिखा के पकाइए। अच्छी धूप में अचार पकने के बाद अचार का स्वाद और भी चार गुना बढ़ जाता है। दो से तीन दिन की अच्छी धूप में पकने के बाद ये अचार बिल्कुल तैयार है खाने के लिए। आप इसे खाना शुरू कर सकते हैं। यकीन मानिए कि ये अचार आपके खाने के स्वाद को बढ़ा देगा। तो उम्मीद है कि आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आप लोगों को थोड़ी सी भी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलिए। और अगर चैनल पर नए हैं, मेरी और भी रेसिपी देखना चाहते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मैं आप लोगों से मिलती हूँ फिर किसी अगली नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।